आ, हमें क्या ध्यान में रखना है सर, क्योंकि फ्राइडे को हमने देखा लास्ट आवर में एक शार्प गिरावट आई थी, मंडे को गैप डाउन के बाद हम अच्छा संभले थे और लास्ट आवर में ठीक ठाक बंद हुए, हल्का ही बंद हुआ और bank nifty तो बल्कि पॉजिटिव हुआ, तो बाजार भी हमारे थोड़े वो क्लोजिंग लेवल पर तो एटलीस्ट स्ट्रेंथ दिखा रहा है।
देखिए, हम उतने कमज़ोर नहीं हैं हम्म। जितना और उतने वोलेटाइल नहीं जितना अमेरिका दिख रहा है, पहली चीज़।
जी
दूसरी चीज़ दीप, जो हम पिछले हफ्ते से बात कर रहे थे, हम हमारे लिए दो बड़ी इवेंट है, एक आज की फेड की बैठक और दूसरा एलआईसी का आईपीओ नौ मई को जो बंद होगा।
जी।
अगर फेड की बैठक में कुछ भी खराब नहीं होता, एलआईसी के आईपीओ को अच्छा रेस्पॉन्स मिलता है, तो बाजार यहाँ से दौड़ लगा सकते हैं, जिसकी संभावना पूरी बन रही है, बन रही है।
अच्छा। बन रही है, हम्म, बिल्कुल।
सो मैं मार्केट को लेकर पॉजिटिव, देखिए खराब होना होता ना दीप, और अगर आपको सोलह आठ सौ, सोलह नौ सौ के नीचे जाकर रेंज के नीचे जाना होता तो पिछला हफ्ता और ये मंडे आपके लिए गोल्डन चांस था गिरने के लिए।
अच्छा यस सर, एब्सोल्युटली,
दो बार डाउ हजार हजार गया है, लेकिन आपने Trading रेंज नहीं तोड़ी, करेक्ट।
यस, बिल्कुल नहीं तोड़ी है, बिल्कुल नहीं तोड़ी, हम्म, हर बार डिफेंड करिए।
हाँ, तो आ, मैं आपको दो चीज बहुत स्ट्रांगली बताना चाहता हूं, और वो ये कि डाउन साइड रिस्क कम हो रही है और अपसाइड खुल रही है।
हम्म,
क्यों? पहली चीज, अगर गिरना होता तो गिरने के लिए बहुत बढ़िया समय है।
यस
दूसरा, गिरने के लिए आपके आग में घी डालने का काम एफ आई एस की बिकवाली ने भी किया, दबाकर बेच रहे हैं, फिर भी नहीं गिरे, दोनों कंडीशन होने के बावजूद। तो रीजन क्या है?
जी,
रीजन ये है कि मार्केट हल्के बहुत है। हमने अप्रैल सीरीज की शुरुआत बहुत हल्की पोजीशन के साथ की है।
यस,
एफ आई एस के इंडेक्स लोन चौंतीस परसेंट है, बहुत कम है।
बहुत कम है,
पुट कॉल रेशियो एक के नीचे चल रहा है, सीरीज की शुरुआत में बहुत कम है, ठीक है।
यस, बहुत कम है,
और घरेलू फंड अच्छा ही खरीद रहे हैं, बुरा नहीं है, ठीक है। और एलआईसी के आईपीओ को लेकर जो लोगों को बड़ा डर था कि लिक्विडिटी निकल जाएगी सिस्टम में से, बड़ा आईपीओ खींचेगा, रेस्पॉन्स कैसा आएगा, वो डर भी खत्म।
खत्म,
कोई बहुत साइज बड़ी नहीं रखी है, प्राइस बहुत बढ़िया की, इससे बढ़िया प्राइस की उम्मीद करें तो भी गलत है। डिस्काउंट डिस्काउंट के साथ में आपको समय भी पूरा मिल रहा है पैसा लगाने का, रेस्पॉन्स भी अच्छा आ रहा है, एंकर बुक बढ़िया बन रही है, तो कि, किस चीज का डर है? ऐसे तो डरते रहेंगे तो आज जिंदगी में कभी आप कुछ खरीद नहीं पाएंगे।
करेक्ट
करेक्ट। सो मेरा ये समझना है कि अगर आज की फेड की रेट meeting से कोई एक्सीडेंट मार्केट के लिए ना आए, एलआईसी के आईपीओ को लेकर तो मैं पॉजिटिव हूं कि वहां से कोई अब झटका नहीं लगेगा मार्केट को। आज की फेड की meeting नहीं लगेगी तो फिर मार्केट यहां से तेज दौड़ लगाने को तैयार है। अगर फेड के बाद बाजार ही खराब हो जाए तो वो तो मुझे नहीं पता, तो मेरे ख्याल से हम कल सुबह काफी हद तक डिसाइड कर लेंगे दीप कि हमें क्या करना है।
जी, क्या होना है, अच्छा,
सो, और मेरा बायस पॉजिटिव साइड पर ज्यादा है, और जो आपको दिखा रहा है sgx nifty, हम उससे कहीं बेहतर खुलेंगे।
बाईस
सत्रह हजार एक सौ के नीचे दिखा रहा है अभी sgx nifty के हिसाब से सत्रह हजार पचहत्तर, मेरे ख्याल से सत्रह एक सौ पचास, सत्रह एक सौ पचहत्तर के नीचे नहीं खुलेंगे हम।
जी, वाह, तो और ज्यादा कॉन्फिडेंस है यहाँ से।
हाँ हाँ, मुझे लगता है मजबूत शुरुआत होनी चाहिए।
चलिए, तो मजबूत शुरुआत होने वाली है।